हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मार्केट ने आपको अपॉर्चुनिटी दी है, काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी दी थी, उम्मीद है आपने पैसा बनाया होगा। ऊपर की तरफ आपको बताया गया था कि जब तक मार्केट इसका ब्रेकआउट नहीं देता तब तक आपको यहां से कोई बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी, ये चीज समझाई गई थी। और इसी जोन से मार्केट में आपको एक रिजेक्शन कैंडल देखने को मिली। पहला टारगेट आपका ये था, अगर किसी ने यहां तक भी पोजीशन नहीं बनाई कोई बात नहीं, एक और मार्केट ने मौका दिया। मैंने आपको कहा था कि जब इसका ब्रेकडाउन आएगा तो मार्केट अप्रोच करने की कोशिश करेगा, जो सिक्स्थ का डे लो है ये आपके लिए अगला टारगेट बनेगा। और बिल्कुल सिक्स्थ के ही डे लो पे मार्केट सपोर्ट लेके बाउंस करता हुआ आपको दिखाई दिया। यहां से भी आपको अपॉर्चुनिटी मिली है सीधे सीधे। मैंने आपको ये कहा था कि अगर कोई सपोर्ट लेवल पे आपको कोई पिन बार कैंडल मिल जाए या फिर कोई हैमर नजर आ जाए तो यहां से भी आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो सकती है। लेकिन कल के दिन हमारी क्या स्ट्रेटेजी रहेगी उस सिचुएशन को समझते हैं, लेकिन पहले ध्यान देने वाली बात कुछ चीजें हैं, इन चीजों पे ध्यान दो। आपने सिक्स्थ को देखो, पहले थर्ड को देखो, मार्केट ने इस जोन में रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया। सिक्स्थ को भी देखो, इसी जोन में रेजिस्टेंस मिला। सेवंथ को देखो, सेवंथ को भी इसी जोन में रेजिस्टेंस मिला। एट्थ को देखो, एट्थ को भी इसी जोन में रेजिस्टेंस मिला। आज नाइन्थ को भी देखो, नाइन्थ को भी सेम ही जोन पर रेजिस्टेंस मिला। यानी कि बायर्स चाह रहे हैं कि मार्केट इस लेवल का ब्रेकआउट दे दे, लेकिन ब्रेकआउट नहीं दे पा रहा है। आपको बार-बार यहां से गिरावट देखने को मिल रही है। ये समझ में आ रहा है कि नहीं आपको? ये चीजें दिखाई दे रही है कि नहीं? तो यानी कि हम ऊपर के लिए भी बाइंग के लिए तैयार हो सकते हैं अगर इस लेवल का ब्रेकआउट मिल जाए। हम इस अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करेंगे, हम इस मौके को हाथ से नहीं जाने देंगे। बात सिर्फ यहीं पे खत्म नहीं हो रही। ध्यान से अगर आप देखेंगे नीचे की तरफ भी आपको एक जोन क्रिएट होता हुआ दिखाई दे रहा है जिसकी market as a support respect कर रहा है। यानी कि यहां पे मार्केट इतना साइडवेज हो चुका है, ये चीज आपको वन डे के टाइम फ्रेम पे ज्यादा अच्छे तरीके से दिखाई देगी। मैं आपको वहीं पे लेके चलता हूं। यहां पे देखो, यहां पे चीजों को समझने की कोशिश करो ऐसा क्यों हो रहा है। पहले आपको यहां पे रेजिस्टेंस देखने को मिला, फिर मार्केट ने अक्टूबर में भी यहां पे रेजिस्टेंस दिखाया, फिर नवंबर में मार्केट ने इसका ब्रेकआउट दे दिया, फर्स्ट वीक में रेजिस्टेंस दिखाया। फिर ये जितना मजबूत आपके लिए रेजिस्टेंस बना हुआ था, मैंने आपको बताया हुआ है अगर कोई रेजिस्टेंस जोन है ब्रेकआउट मिलेगा तो वो सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। फिर आप देखो मार्केट ने इस जोन पे सपोर्ट लेना शुरू कर दिया, फिर हमें इसका ब्रेकडाउन मिला जनवरी में।
जनवरी में जैसे ही ब्रेकडाउन मिला ये फिर से रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। ऊपर की तरफ आप देखेंगे मार्केट इस लेवल का ब्रेकआउट दे ही नहीं पा रहा है। हर एक कैंडल यहाँ पे एक दिन को रिप्रेजेंट कर रही है, क्योंकि टाइम फ्रेम मैंने वन डे का लगा रखा है। और सिर्फ बात यहीं पे खत्म नहीं हो रही, नीचे जो हमारे लिए रुकावट बना हुआ है ये 41,000 बना हुआ है और ऊपर जो रुकावट बना हुआ है ये 42,000 बना हुआ है। या तो हम 41,000 का हमें ब्रेकडाउन मिल जाए, प्राइस नीचे सस्टेन कर जाए, तो हमारे लिए सेलिंग सिनेरियो क्रिएट हो जाएगा कि भाई हम मार्केट में सेलिंग पोजीशन बना सकते हैं। और इन सिचुएशन में हमारे लिए जो सपोर्ट बनेंगे ये वाले जोन बनेंगे, यानी कि 40,800 के अराउंड पहला सपोर्ट, इसका भी ब्रेकडाउन आ गया तो और नीचे अपॉर्चुनिटी जब आएगा तब का तब हम डिस्कशन करेंगे। लेकिन फिलहाल जो मैं समझाना चाहता हूं उन चीजों को समझो। ऊपर की तरफ आपको क्या दिखाई दे रहा है, 42,000 दिखाई दे रहा है। जब तक आपको इसका ब्रेकआउट नहीं मिल जाता तब तक आपको लॉन्ग बाइंग नहीं करनी है। इसका सिर्फ ब्रेकआउट मिलने से काम नहीं चलेगा, इसके ऊपर प्राइस भी सस्टेन होना चाहिए, तभी आपको बेहतरीन बाइंग अपॉर्चुनिटीज मार्केट में देखने को मिल सकती है। तो यानी कि अब हम चीजें मार्क कर लेंगे। एक तो हमारा हो गया 41,000, एक हो गया 42,000। या तो मार्केट इससे ऊपर निकले या फिर इससे नीचे निकले, जब तक इस जोन में रहेगा हम सिर्फ लॉन्ग पोजीशन नहीं लेंगे, दिन के दिन प्रॉफिट बना के निकलते रहेंगे। क्योंकि कुछ लोग स्विंग ट्रेडिंग या पोजिशनल ट्रेडिंग करते हैं, तो उन चीजों को ध्यान में रखते हुए मैंने आपको ये चीजें समझा दी। एक बात और ध्यान से समझो, मार्केट आपको ऐसा भी दिखाएगा कि आपको 42,000 का ब्रेकआउट दे दिया है या 41,000 का ब्रेकडाउन दे दिया है, लेकिन उस ट्रैप में नहीं फंसना है। मैंने आपको समझाया हुआ है, एक तो होता है मार्केट इस तरीके से आए, इस तरीके से चला जाए, इसे क्या माना जाएगा, सपोर्ट। फिर मार्केट इसका ब्रेकडाउन दे दिया, आपको दिखा दिया ब्रेकडाउन दे दिया, लेकिन अगली ही कैंडल में इसका ब्रेकआउट दे देगा। इसे हम कहते हैं फेक ब्रेकडाउन। इसीलिए प्राइस सस्टेन नीचे होना जरूरी होता है ब्रेकडाउन मिलने के बाद। ठीक है, दोनों अलग-अलग स्ट्रेटेजी होती है। ब्रेकडाउन मिलने पे हमें किस तरीके से पोजीशन बनानी होती है, प्राइस सस्टेन होने के बाद हमें किस तरीके से पोजीशन बनानी होती है, ये दोनों अलग-अलग चीजें होती है। समझ में आई आपको? यहाँ पे वापस आते हैं। अब हम यहाँ पे देखेंगे, चार सिनेरियो डिस्कस करेंगे। पहला, अगर पॉजिटिव ओपन होके मार्केट ने पॉजिटिव ओपन हुआ, फ्लैट ओपन होके, तब हमें क्या करना है, नेगेटिव हुआ तब क्या करना है, गैप अप ओपनिंग हुई तब क्या करना है, गैप डाउन ओपनिंग हुई तब क्या करना है। इन सिनेरियोज को हम डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले नो ट्रेडिंग जोन समझ लेते हैं कि जहां तक हमें ट्रेडिंग नहीं करनी है उस सिनेरियो को समझ लेते हैं। यहां पे आपको दो रेड लाइन दिखाई दे रही होगी। ऊपर लेवल लाइन की बात करेंगे 41,600 है, जो कि हमारा आज का डे हाई है, यानी कि नाइन्थ का डे हाई है। नीचे की तरफ आप देखेंगे ये है 41,404, जो कि डे लो है, किसका? एट्थ का डे लो है। जब तक मार्केट इस जोन में रहेगा हम इसमें बाइंग नहीं करेंगे, ना ही सेलिंग करेंगे, सिर्फ मार्केट को ऑब्जर्व करेंगे। लेकिन हमें यहां पे एक स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है सेलिंग साइड में। अगर मार्केट डे क्लोज से नीचे चलना शुरू होता है तो 41,404 तक आपको एक स्कैल्पिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। समझ में आया? लेकिन अब हम यहां पे ऑब्जर्व करो, अगर फ्लैट ओपन होके मार्केट ने पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया, उस सिचुएशन पे हम क्या करेंगे? पहली कंडीशन, जो नाइन्थ का डे क्लोज है उससे ऊपर मार्केट चलना चाहिए, प्लस नाइन्थ का जो डे हाई है, डे क्लोज और डे हाई काफी नजदीक है, डे क्लोज यहां पे है, डे हाई यहां पे है, तो हमें डे हाई का ब्रेकआउट मिलना चाहिए, तभी हम बाइंग करेंगे, उससे पहले हम बाइंग नहीं करेंगे, क्योंकि अगर डे हाई का ब्रेकआउट मिला तो यहां पे डे हाई के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटजी काम करेगी। जिन्होंने कोर्स किया है वो इस चीज को समझ पा रहे होंगे। कोर्स में मैंने समझाया हुआ है कि फर्स्ट कैंडल का अगर ब्रेकआउट होता है, यानी कि 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर फर्स्ट कैंडल आपको बुलिश दिखाई देती है, ग्रीन कैंडल दिखाई देती है, तो मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है कोर्स में एंट्री कैसे लेनी है, स्टॉप लॉस कहां लगाना है, टारगेट क्या लेना है, तो वो चीजें यहां पे काम करेगी। डे हाई का आपको यहां पे मिल रहा है ब्रेकआउट, और इस सिचुएशन पे आपके लिए सीधा सीधा टारगेट बनेगा ये वाला, यानी कि 41,800 वाला। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है तो 42,000 आपके लिए दूसरा टारगेट रहेगा। सिनेरियो समझ में आया मैंने आपको क्या समझाया? अब यहां पे हम दूसरा सिनेरियो डिस्कस करते हैं। यहां पे अगर आपको मिला फ्लैट ओपन होके मार्केट ने नेगेटिव मोमेंटम दिखाया, नेगेटिव साइड मैंने आपको कहा है कि एक स्कैल्पिंग मिल सकती है अगर डे क्लोज से मार्केट नीचे चला, किसके लो तक? सेवंथ के डे लो तक, ठीक है। लेकिन एक बेहतरीन सेलिंग अपॉर्चुनिटी कब मिलेगी? जब डे लो का आपको ब्रेकडाउन मिलता है, तब आपको एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी, और उस सेलिंग अपॉर्चुनिटी में आपके लिए टारगेट रहेगा नाइन्थ का डे लो, ज्यादा बड़ा टारगेट नहीं रहेगा। और जहां पे नाइन्थ का डे लो है यहीं पे आपको सिक्स्थ का डे लो भी देखने को मिलेगा, यानी ये आपका लिए टारगेट रहेगा। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है, जो हमारा सेवंथ का डे लो है, ये आपके लिए दूसरा टारगेट हो जाएगा। अब देखो दोस्तों, मुझे काफी कमेंट ये आते हैं कि आप इन लेवल्स को बोल के बताओ। देखो दोस्तों, ये काम आप खुद से भी कर सकते हो। यहां से एक लाइन उठाएंगे, डे लो पे ड्रॉ कर देंगे तो आपके लिए आ गया। यहां पे क्या नजर आ रहा है भाई, आप यहां पे जाके देख लेना, यहां पे मैं एग्जैक्ट लेवल नहीं मार्क करा, ये 41,263 आ गया, नॉर्मल आ गया। देखो अगर हम ये चीजें भी करके दिखाएंगे तो फिर सोचने वाली बात है आप क्या करेंगे।
भाई आपके लिए एक होमवर्क भी तो होना चाहिए ना कि आप चीजों से खुद, जब तक खुद से आप करना नहीं सीखेंगे तब तक चीजें नहीं आने की। सिर्फ यहाँ पे देख के जाना इतना सफिशिएंट नहीं होता है सीखने के लिए, आपको उस चीज की प्रैक्टिस भी करनी पड़ती है। आपको टीचर स्कूल में जब पढ़ाते थे, जब तक आप होमवर्क नहीं करते थे तब तक वो चीजें नहीं आती थी, ना ही टेस्ट में अच्छे नंबर आते थे, ना ही एग्जाम में नंबर आते थे। अगर हम टेस्ट में भी और एग्जाम में भी अच्छे नंबर चाहिए तो हमें वो चीजें घर पे प्रैक्टिस करनी पड़ती है। अगर आप इस मार्केट से प्रॉफिट बनाना चाहते हैं तो आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, क्योंकि अगर इतना ही आसान होता तो हर कोई पैसा बना लेता। सोचने वाली बात है। तो ये चीजें देखो आसान हो जाएगी, जब आपकी समझ में आने लग जाएगा तब आपके लिए आसान हो जाएगी, लेकिन अगर आपकी समझ में नहीं आ रहा है तो इसका मतलब आपको प्रैक्टिस करने की जरूरत है। तो यहाँ पे भी आप करेंगे, लो आ जाएगा आपका 41,094। देखो सीधा ही। तो सिर्फ लॉजिक पे समझो कि आपको क्या लॉजिक समझाया जा रहा है, उन चीजों को समझो। आपको चीजें, ये, ये चीजें आप खुद भी ड्रॉ कर सकते हो। आइए अब हम समझते हैं, अगर फ्लैट ओपन होकर नेगेटिव मोमेंटम आया तो पहला टारगेट हमारा क्या रहेगा, हमें इसके ब्रेकडाउन का इंतजार करना है। किसके, नाइन्थ के डे लो का ब्रेकडाउन का इंतजार करना है। हमारा अगला टारगेट रहेगा ये वाला, ठीक है। पहला टारगेट ये रहेगा नाइन्थ का डे लो, इसका ब्रेकडाउन हुआ तो यहां पे हमारा टारगेट रहेगा सेवंथ का डे लो। सिनेरियो समझ में आ गया। अब हम डिस्कशन करते हैं अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिल गई। अब आप काफी दिनों से भी हम सेम ही चीज डिस्कस कर रहे हैं क्योंकि मार्केट सेम ही लेवल पे रुक रहा है, लगभग लगभग सेम ही लेवल पे रुक रहा है। तो यहां पे चीजों को ध्यान से समझो। देखो यही तो समय होता है प्रैक्टिस करने का, बार बार एक ही चीज आपको रिपीट होती हुई दिखाई दे रही है। तो यहां पे हम क्या देखेंगे, तीन सिनेरियो डिस्कस करेंगे। पहला हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल है 41,800, दूसरा इंपॉर्टेंट लेवल है 42,000, ठीक है। पहला सिनेरियो डिस्कस करेंगे, मार्केट कहीं यहां पे ओपन हो रहा है, कहां पे, 41,800 से नीचे और हमारे डे हाई से ऊपर। किसके डे हाई से, नाइन्थ के डे हाई से ऊपर, इस बीच ओपन हो रहा है। तो आपको सिर्फ और सिर्फ स्कैल्पिंग करने का मौका मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ स्कैल्पिंग। भाई बाइंग साइड आप 41,800 तक कर सकते हैं, सेलिंग साइड आप डे हाई तक कर सकते हैं, नाइन्थ के डे हाई तक। यहां पे लॉन्ग बाइंग नहीं करनी है, ना ही लॉन्ग सेलिंग करनी है, ठीक है। अगर 41,800 का ब्रेकआउट मिलता है तब आपको एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी, उसमें आप टारगेट लेके चलेंगे 42,000 तक, ठीक है। यहां पे डे क्लोज से अगर मार्केट नीचे निकलता है तब आपको नीचे की तरफ सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी। पहला टारगेट रहेगा एट्थ का डे लो, अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो नाइन्थ का डे लो, अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो सेवंथ का डे लो। सिनेरियो समझ में आया? अब थोड़ा सा चीजों को और मुश्किल करते हैं। मान लो मार्केट ओपन हो रहा है 41,800 पर। यहां से आपको दोनों तरफ अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी, बाइंग साइड भी और सेलिंग साइड भी। अगर यहाँ पे बियरिश कैंडल दिखाई दी तो इसका मतलब पहले भी मार्केट ने यहाँ पे रिजेक्शन लिया है, तो मार्केट रिजेक्शन ले चुका है, आपके लिए सीधा सीधा टारगेट हो जाएगा नाइन्थ का डे हाई। लेकिन अगर मार्केट में यहाँ से बुलिश कैंडल आपको दिखाई दी और मार्केट ने 41,800 का ब्रेकआउट दे दिया तो ऊपर की तरफ आप अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। अगर प्राइस सस्टेन हुआ तो 42,000 आपको नजर आ सकता है। अब तीसरा सिनेरियो डिस्कस करते हैं। अगर मार्केट कहीं यहां पे ओपन ओपन हो 41,800 से ऊपर ओपन हो गया लेकिन 42,000 से नीचे ओपन हो गया, तो यहां पे हमें बाइंग नहीं करनी है, हमें सेलिंग अपॉर्चुनिटी अगर मिल गई तो ज्यादा बेहतर है। सेलिंग अपॉर्चुनिटी में पहला टारगेट हमारा रहेगा 41,800, अगर इसका भी ब्रेकडाउन आ गया तो ये डे हाई हमारे लिए टारगेट हो जाएगा नाइन्थ का डे हाई। ठीक है, यहां तक सिचुएशन क्लियर हो गई। अब हम डिस्कशन करते हैं अगर गैप डाउन ओपनिंग मिल गई। भाई गैप डाउन ओपनिंग कहां मिल रही है हमारे लिए भी बहुत मायने रखेगा, क्योंकि नीचे की तरफ हमारे लिए कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल निकल के आ गया है, जो नाइन्थ का डे लो बना है। क्योंकि हमने देखा ये सिक्स्थ का भी डे लो बना था, थर्ड को भी यहां से रिजेक्शन देखने को मिला था, फर्स्ट फरवरी को भी हमें यहां पे रिजेक्शन देखने को मिला था, यानी कि एक काफी इंपॉर्टेंट लेवल हमारे लिए आ चुका है। अगर मार्केट इसके लो से ऊपर ओपन हो रहा है, यानी कि नाइन्थ के डे लो से ऊपर ही ओपन हो रहा है, तो यहां पे सिर्फ और सिर्फ स्कैल्पिंग करने का मौका मिलेगा। अगर बुलिश कैंडल आई तो डे क्लोज तक आपको यहाँ पे बाइंग साइड आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं, या बियरिश कैंडल आई तो आप यहाँ पे सेलिंग साइड तक यानी कि इसके डे लो तक स्कैल्पिंग कर सकते हैं। बेहतरीन बाइंग कब मिलेगी? जब मार्केट डे हाई का ब्रेकआउट दे देगा, नाइन्थ के डे हाई का ब्रेकआउट दे देगा तब बाइंग मिलेगी। एट्थ के डे हाई तक पहला टारगेट, इसका ब्रेकआउट मिल गया तो 42,000 अगला टारगेट। बेहतरीन सेलिंग अपॉर्चुनिटी कब मिलेगी? जब नाइन्थ के डे लो का ब्रेकडाउन मिल जाएगा, तब आपके लिए टारगेट हो जाएगा सेवंथ का डे लो। अब चीजें बदल देते हैं। अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग लो पे ही मिल गई, नाइन्थ के डे लो पे ही मिल गई आपको गैप डाउन ओपनिंग, तो हम यहां पे देखेंगे कि सिनेरियो क्या बन रहा है मार्केट में, क्योंकि आपको ऑलरेडी लगभग 300 प्लस तो 250 प्लस पॉइंट के अराउंड गैप डाउन ओपनिंग मिल जाएगी। तो यहां से हमारे लिए अगर आपको यहां पे हैमर नजर आ गया या कोई पिन बार बुलिश कैंडल नजर आ गई, बियरिश कैंडल की बात नहीं कर रहा हूं मैं, पिन बार बुलिश कैंडल नजर आ गई तो सीधे सीधे बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी और डे क्लोज तक आपका पहला टारगेट हो जाएगा। लेकिन अगर मार्केट ने डे लो का ब्रेकडाउन दे दिया तो यहाँ पे आपके लिए डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी काम करेगी। डे लो का ब्रेकडाउन विद फर्स्ट कैंडल, जिन्होंने कोर्स किया है वहां पे मैंने उन्हें एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर फर्स्ट कैंडल के साथ आपको डे लो का ब्रेकडाउन मिलता है तो आप किस तरीके से एंट्री ले सकते हैं, स्टॉप लॉस कहां लगा सकते हैं और आपका टारगेट क्या होना चाहिए, ये सिनेरियो डिस्कस किया गया है। तो यहां पे आपका टारगेट क्या बनेगा, सेवंथ का डे लो आपका पूरा पूरा टारगेट बनता हुआ नजर आएगा। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे अगली अपॉर्चुनिटी के बारे में बात करते हैं। अगर आपको ज्यादा ही बड़ी गैप डाउन ओपनिंग मिल गई, अगर आपको यहाँ पे मिल रही है या यहाँ पे मिल रही है, तो यानी कि मार्केट ज्यादा बड़ी गैप डाउन ओपनिंग दे, दे चुका है, तो सेलिंग को हम एकदम अवॉइड कर देंगे। हम यहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखेंगे कि भाई या तो मार्केट वापस जाए, गैप को फिल करने जाए, ऐसा सिनेरियो बने, या कहीं हमें हैमर नजर आ जाए या कोई पिन बार बुलिश कैंडल नजर आ जाए, तो उसी के लो के नीचे का हम एसएल लगा के उसमें एंट्री बना लेंगे। सिचुएशन क्लियर होगी। मैंने आपको क्या समझाया, चार सिनेरियो समझाए, और अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूं पिवट पॉइंट की तरफ। दोस्तों लाइक टारगेट मैं आपको यहां पे लिख देता हूं 5000 लाइक टारगेट है। अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो जल्दी से लाइक बटन प्रेस करना शुरू कर दो। फिलहाल हम डिस्कशन करते हैं, अगर bank nifty में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 41,725 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है, जो हमें दूसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 41,818 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिलता है, जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है 41,966 पे आपको यहाँ पे तीसरा रेजिस्टेंस देखने के लिए मिल रहा है। अगर bank nifty में आपको एक नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिलता है, उस सिचुएशन पे जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 41,428 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है, जो हमें दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है ये 41,336 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकडाउन मिलता है, जो हमें तीसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 41,187 पे आपको यहाँ पे तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है। दोस्तों ये आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताइएगा एनालिसिस कैसे लग रहे हैं। नए हो चैनल पे सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जिससे आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.